नमस्कार DDUP को परवा है स्वास्त की हम लाए है सेहत आप की छिख सेहत आप की में आप सबी का स्वागत और АВिनंदन करते हैं और साथ ये दşको हम अगर बात करें अपने खुश्वरत पालो की तो आप हमेशा खयाल होता है अपने खुश्वरत पालो को कैसे देख भाल करें कैसे उनको गिनने से रोके ऐसे तमाम आपकी जो समश्या है उसी समश्या को आज हमने विशे बनाया है। जी हाँ, आज सेहत आपकी का विशे है कैसे पाए निजात असमे गिरते बालों से। तो इस विशे पर चानकाई देने के लिए आज हमारे साथ स्टूडियो में विशेशक है यानि हमारे परामश डॉक्टर उमंग खन्ना आप होमेपेथिक विशेशक हैं और बहुत अच्छी जानकारी आपको देने वाले हैं कि कैसे आप होमेपेथिक इलाज से आप अपने बालों को रोग सकते हैं गिरने से उनको बचाया जा सकता है लेकिन दर्श को सबसे पहले हम अपने पहले सेग्म के साथ में अपने बालों को देखते हैं जिसको आप सजाते हैं यह वास्तर में मिरत होता है मुर्दा होता है अब आते हैं बात जो उठाई गई कि बाल ज़रते ही क्यों है इसको समझने के लिए आप एक बार समझ लें कि बाल निकलने रुकने और ज़रना तीन स्टेजों में बटा हो बाल निकलने की जो स्टेज होती है हेर फॉलिकल से उसको एनाजन कहते हैं जितने ज्यादा वक्त तक आपकी यह स्टेज चलती है उत्ते आपके बाल लंबे हो जाते हैं यानि कि अगर आपके बाल कम लंबे हो रहे हैं तो समयलिज आपकी एनाजन स्टेज कम वक्त के लिए आ यहां करीब 2-3 महिने की होती है और उसके आज जहां खतम हो जाती है और उसके बाद टेलोजेन होती है जिसमें की बाल डिस्ट्रॉइ हो जाता और आपका नया बाल निकलता है तो यही तीन बाते हैं जो आपको समझने में हेल्प करेंगी कि बाल झहरते क्यों हैं अगर आपके एनाजेनि स्टेज लंबी है तो आपके बाल ज्यादा लंबे हैं, एनाजेनि स्टेज झोढ़ी हैं, तो बाल छोटे हैं. दूसरी इसे हम बात आपको बता दे की हर वेक्ती के 40 से 80 बाल ज़रते हैं, तो आपको इसके विषय में धवडाने की ज़रूरत नहीं है, कि अगर वो आपके बाल अचानक नहीं ज़ड़ रहें, तो असी बाल तक ज़रने के लिए आपको किसी परामर्श की ज़रूरत नहीं है, उत्ते बाल जढ़ेंगे और उत्ते नए बाल टेलोजेन स्टेश के बाद वापस आएंगे तो आपके बाल वैसे ही घने बने रहेंगे लेकिन जब यहाँ बाल अचानक तेजी से जढ़ने लगें उस समय आपको डॉक्टर के परामर्ष की ज़रूरत होती है और आपको अवश उसको लेना भी चाहिए अगर आप उस परामर्ष को ले लेंगे तो आप बालों को समय पर जढ़ना रोक के अपने बालों को अच्छा रख सकते हैं तो आपको इस विशे में सजग रहना चाहिए कि हमारे बाल अचानक तो नहीं जढ़ रहें या पैचेज में तो नहीं जढ़ रहें बस वही एक देखने वाली बात होती है दर्शको अब वक्त हो चुका है कि हम हेलो डॉक्टर में आपके साथ फोन इन के साथ आप से संपर्ट करें और आपके समस्या का समधान कराएं दर्शको आज का हमारा विशे है कैसे पाए असमें गिरते जड़ते बालों से निजात तो आप इस विशे पर हमसे संपर्ट कर सकते हैं बस आपको हमारा फोन नमबर नोट करना होगा और टैल करना होगा हमारे फोन नमबर है 0522 220-5756 दोसर नमबर है 0522-2288-698 दर्शको आप से इतनी गुजारिश है कि जब भी आप फोन कॉल करें तो अपने टीवी सेट से थोड़ा दूर हो जाएं जिससे आपकी आवाज इस पस्ट रूप से हम तक पहुचे और आप अपनी समस्या का समधान पासके और साथी अब हम स्वागत करेंगे एक बार फिर से अपनी विशेशक के डॉक्टर उमंखरना का आप होमेपेथिक विशेशक हैं डॉक्साब बहुत बहुत स्वागत है एक बार फिर से आपका डॉक्साब जैसे कि हेर फॉल की बात हो रही है यहाँ पर हिर आपने समस्या के बारे में थोड़ा जिक्र के ज़ञाह है हमारे बाल होते है यही घूटेन होता है कि बाल होते हैं और यही जितने बाल आप बाहर देखते हैं वहां एक तरह से म्रत कोशिकाइं होती हैं म्रत होते हैं लेकिन हम लोग उसको फिर भी सवार्ना भी चाहिए जी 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 डॉक्षब यहां पर हमारे साथ एक कोलर भी है हम देखते हैं उनकी समस्या क्या है हलो जी नमस्कार नमस्ते मैदम मैं सनाम संद्रसु मिष्रा मेरभारा सुम्की जाओ भी बोगाओ मैं जाना एक जो बाल जारते हैं परिषक कुष्टों के इनने कोई परिवर्थान ना होता है दूसरी की अप जो समय लग गया है कि बाबा के सबार काले है होते के बाल सब पढ़ जाते हैं जाते हैं तो इनका बाबा तो इससे किस परकाते लिजात मिलें जी नलु सरूप जी आपके परिशना आपने सुन लिया है और हम चाहते हैं कि समाधान ये बताया है आपने बड़ी अच्छी वड़े रोचक तरह से बात हुथाई नंकि सोरी कि जो है बाबा के बा पहला कार ये कर सकते हैं कि आपके धर में जो समान है उसका आप औसरीयों को रूप में इस्तमाल करके आप लाब पा सकते हैं और दूसरा आप दबा का सारा ले सकते हैं तो पहली बात पर आते हैं अगर आपके बाल असमे सफेद हो रहे हैं या ज़र रहे हैं दोनों ही इस् पानी से धोते रहें। तो आपके बाल असमे सफेद बाल काले हो जाएंगे। होमियोपेठी में इसके लिए बहुत कारगर दवाय है। आप असमे सफेद हुए बालों को काला रखने लिए लाइको पोडियम नाम की दवा ले सकते हैं। लाइको पोडियम 30 पावर में दो-द के कारण दवाओं के इस्तमाल के कारण हार्मोनल चेंज के कारण वहाँ अपनी जगा काले होने लगे और वहाँ समाजिक रूप से बच्चा अपने को ज्यादा कॉंफिडेंट महसूस करेगा अपकी कॉल के बहुत बहुत शुक्रिया और डॉक्ट सब भी कॉजस की बात आप होमयोपेथी में हिलाज है और अच्छा है कि भाप के कारण को ही दूर करता है और बात कारण की हो रही है so मैं कारण बता देता हूँ उसका थायरॉइड में बहुत जड़ते हैं हमने अपने क्लीनिक पे अकसर हम लोग देखते हैं मरेज आते हैं उनको थिरॉइड होता हो बहुत बाल धरते हैं और होमियोपेथी में उसको ठीक करने की बहुत कारगर दवा है थारोडिनम तो अगर हमारे किसी दर्शक को हाइपो थारोडिजम हो थाराइड का वैल्यू साड़े 5 के उपर रोटी एसेच का वैल्यू और उनके बाल धर रहे हो जो की आम तोर पे होगी उनमें सिब्टम तो वो लोग थारोडिनम नाम की दवा का नियमी सेवन करके दिन में तीर बार 3X पावर में अपने बाल धरने से रोक सकते हैं दूसरा कौज आता है अनीमिया खून की कमी जब आप में खून की कमी होती है तो आपके हेर रूट्स में हेर फॉलिकल्स में ब दोनों की स्थितियां होती है इस स्थिति में सबसे पहले तो सरकार इतने कारक्रम चला रही है आपको महिलाओं को यह समझना चाहिए कि उनको पोसन अच्छा लेना है उन्हें पोसन बहुत अच्छा लेना है उसके साथ ही आप होमियोपैथी में फेरममेट दवा आती है फ प्रदूशन बी आजकल बहुत जड़ा हो रहा है बड़े शहरों में ज़्यादा हो गया है और उसके कारण लोगों को हेरफाल हो रहा है तो प्रदूशन की city में आपकी हेरफाल ज़्यादा हो रहा है जैसे आप इसका अन्दादा इससे लगा सकते हा है किसी एक शेयर से द आप आर्षनी के एल्बम 30 दो दो बून दिन में तीन बार लेके अपने असमे सफेद हुए बालों को काला कर सकते हैं। और साथ में आप यहां पर एक बात और होती है कि बहुत लोग अपने बालों को बहुत ज्यादा धोते हैं। बालों को बहुत साफ हो जाएंगे। इस बात का भी दर्सकों को ध्यान रखना है कि बालों को बहुत सौफ्ट पोछें। यह आपके डेलिकेट बॉडी पार्ट का जो है वो एक डेलिकेट हिस्सा है। इसको आप बहुत हलके से पोछें ताकि आपका फॉलिकल्स पे बहुत दबाओना पड़े क्योंकि आपके बाल जहर रहें और आप उसको स्क्राइच करके रगड के और उसको जहर रहें। डेली हेर वाश कर सकते हैं लेकि शैंपू का इस्तमाल कम करें। हफते में एक या दो बार से अधिक ना करें। क्योंकि यहां आपके स्कैल्प का पोछन ले लेता है। तो जब जो नेचुरल सीबेसियस ग्लैंट से आपका ओए सिक्रीट हो रहा है है को अच्छा रखने के लिए वह ही नहीं रहेगा तो आपका डेंडर भी आएगा और आपको हेर फाल भी बढ़ेगा। जी नमस्कार स्वागत है आपका नाम बता है। सपेक्षा दुवेदी बताई क्या जानना चाहते हैं। सपेक्षा दुवेदी बताई क्या जानना चाहते हैं आप मेरी किस्ता है मेरेवाल सखे दोगें और बड़ भी लिए दोनों ही बातें आपकी सॉल्व हो जाएंगी अगर आप थोड़ा सा घरेलू नुकसे में मेहनत कर लेते हैं थोड़ा दबा में कर लेते हैं और थोड़ दूसरी चीज आती तनाव में ना रहें और तनाव में ना रहने के लिए बहुत अच्छा तरीका आप गहरी सांसे लें जब आप गहरी सांस लेते हैं तो आपके बलड में ऑक्सीजन ज्यादा पहुंचता है और आपके शरीर का भी तनाव कम होता है और जब बलड पावर में एक खुराक यदी weekly ले लेते हैं, किवल यहां एक दबा ले लेते हैं, तो भी आपके बाल धरना रुख जाएंगे, आपको एक से दो महीने के अंदर result मिल जाएगा, और तीसरी एक बात आपने कही कि बाल बढ़ नहीं रहें, तो बाल आपके बढ़ने लगेंगे, यदि आप इसके साथ एक हुमियोपैथियों मेडिसिन आती है, एसिड हाइड्रो फ्लोर, एसिड हाइड्रो फ्लोर 30 पावर में दो दो बून ले लेंगी, तो आपके बाल बढ़ने भी लगेंगे, जी, सुपेक्षा जी हमें उमीद है कि आपकी समझाय का समधान अवश्य हुआ होगा, आपकी कॉल के लिए बहुत बहुत शुक्रिया, डॉक्साब यहां पर हम थोड़ा यह भी जाना चाहेंगे, कि कुछ लोगों को कभी-कभी बालों में सिर में पैचिस नजर आते हैं, वहां पर उनकी बाल नहीं होते हैं, एकदम खाली हो जाती ही, ऐसी क्या सम में डिसॉर्डर का मतलब यह हो गया, कि आपके अपने सरीर की प्रतिरोधक शमता, आपके बाल की जड़ों को बाहरी तत्व मान के उसको डिस्ट्रॉई करने लगती है, यानि आपकी खुद का सरीर आपके बालों को नुक्सान कर रहा है, और वह एक 25 नुमा बाल जो है जा हैं होमयोस्यों पहली दवा है ग्रफाइटिस, अब ग्रफाइटिस थर्टी पावर में थीजो नो आ समस्या है यह जो आपका यह जो जाने वाली समस्या है, या तीन से छे महीने में डिजाल और आप ठीक हो जाएंगे यहां हमारे साथ एक कॉलर है और उनकी भी कोई समस्या है, हलो, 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 जी, तमस्कार, स्वागत है आपका, हलो, जी, आपकी आवास हमें बहुत अच्छी मिल रही है, जी, बताईए, जी, प्लीज अपनी टीवी को वॉल्यूम थोड़ा कम कर दे, अच्छी झाही है, जी, एक बार कुणा अपना प्रेसे बहुत जाना है, करे जाते हैं, जी, बहुत जाना, जाते हैं, आपके बार बिलकुल ठीक हो जाएंगे, अगर आप एक छोटा सा प्रयास कर ले, आप हरी धनिया की पत्ति ले, जिसको टुरियेंडर कहते हैं, हरी धनिय बाल लें और उसको रात में रख दें और सुबा उस पानी से अपने बालों को धूलें अगर आप यहां कर लेते हैं तो आपके बाल बहुत स्वस्थ हो जाएंगे ज़रने के लिए हमने इस कारक्रब में दवा बताई हैं लाइको पोडियम एसिड हाइड्रो फ्लोर बराइट बढ़ता है और जब आपका स्कैल्प में ब्लड फ्लो बढ़ता है तो स्वतह आपके बाल जड़ने से रुख जाते हैं बाकी तनाव ना लें तो भी आपको बहुत जल्दी सुधार होगा और आपके असमे सफेद हुए बाल वापस काले होने लगे आमले का फसल आ रही है आप आमला खाते रहें विटामिन सी का रिचे सोर्स है जब आपको रिच विटामिन सी मिलेगा तो आपके बाल खुद काले होने लगे आपके कॉल के लिए बहुत बहुत धन्यवाद और यहां पर डॉक्ट साब आपने बहुत इच्छी जानकारी रही है कि आप पोशन के स नहींदेरा फिक सक्षा थंदी बात की सिर्च एक कॉलर चाए है विट थन धी जगह कि बात होई थो हमारे कश्मीर से कालर भी है हम एंघ को आटेंड करते है लो हॉ आदल है का अलो है आर्लुग जी नमस्कार सुगए कर चाबतिये क्या जानना चाहते है जी मैं नशीर कश्मीर से बोल रहा हूँ, कश्मीर से नशीर बोल रहा हूँ, मेरे बाल गेर रहे हैं मैरम, जी, आपकी उम्री कितनी होगी, 28, जी, बहुत अच्छी बात आपने उठाई और अभी मौसम की बात हो रही थी, तो उसी में बात उठ गई, आपके बाल अगर जढ रहे हैं ठंडक के कारण, आपके थोड़ा blood vessels contract हो गई है, जब blood vessels में contraction आ जाता है, तो शायद जो पोशन होता है follicle को, उसमें कुछ फरकाता है, तो अगर आपके ठंडक के कारण बाल जढ रहे हैं, या बाल जढ रहे हैं, तो उस इस्तिती में एक उपाई जो आप सब से मसाज कराएं, अगर आप तेल लगा के बालों में oil apply करके थोड़ा मालिश कर लेते हैं, सरकी मसाज कर लेते हैं, तो उससे आपका blood flow बढ़ेगा आपके scalp में, और जब आपके scalp में blood flow बढ़ेगा, तो जो आपकी hair follicle होती है, जहां से बालों की उत्पती होती है, बाल जरूर मुर्दा होते हैं, यह बाल डेड हैं, लेकिन अंदर जो follicle है, वहाँ डेड नहीं है, तो अगर उनमें blood flow बहुत अच्छा आजाएगा, तो आपके बाल जरूर रुख जाएंगे, और आपके बाल घने हो जाएंगे, और एक चीज यहां बता दूँ कि फिर से मैं कहना हुए हो, जी, जी, नॉर्मली आपके डेड़ से दो लाख बाल होते हैं, और जो है, वहाँ चालिस करके असी जुड़ते हैं, और वो टेलोजन फेस के बाद दोबारा निकलने लगते हैं, यहां पर मैं बता दूँ कि एनजन जो स्टेज होती है, बाल बढ़ने की वहाँ त करिया, और डॉक्र साब, यहां ठंडी जलवायू की बात हुई, और कश्मीर से फोन कॉल भी आ गई, लेकिन जिन लोगों की समस्या जादा हो चुकी है, मतलब बाल बहुत कम हो गए हैं, तो क्या दोबारा से होमेपेथिक दवायन पर कारगर हो सकती हैं, जी, हां बिलकुल हिस्से में एक मेल बैडनेस पैटन होता है, एंडोजेनिक पैटन, जब साइट से बाल जाते हैं, तो अगर यह आपके नहीं गाएं और बाल हलके हो रहे हैं, तो वहां बाल निकलने की स्थिती होती है, अगर आप जो बाल हैं, उनकी ही केवल केर कर लेंगे, बाकी बाल है, उनके बीकुष जेक हैं, खेलो, है, नमस्कार, स्वागे थे आपका नाम मतँ है, रिचा, जी रिचा, बताएं क्या चानना चाहती एं आपका डेंडर पीला है कि सफेद यलो ब्राउन या वाइट है जिचा जी हलो रिचा जी वाइट ठीक मैं आपको तीनों विकल्ब दिये देता हूं कि अपने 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 अगर आपके वाइट डेंडर फैंट तो आप दो काम कर सकती हैं पहला काम कर सकती हैं जो आप अपने घर में कर सकती हैं दूसरा काम कर सकती हैं जो आप मेडिकल स्टोर तक जा सकती हैं या सरकार ने इतनी स्वास सेवाएं उपलत करा दिया आप किसी भी अस्पताल में जाकर उसको कर सकती हैं तो पहला स्टेप है कि आ अगर आपके dandruff है तो इसकी होमियोपैथी में बहुत कारगरदवा है नेट्रम मियूर, आप नेट्रम मियूर वन एम पावर की तीन खुराग पांच पर क्मिट के फासले पर वीकली यानि हर अपते ले लें, आप देखेंगे कि आपकी dandruff चली गई, दूसरी कंडिशन भी बता दे, बहुत से हमारे दर्शक होंगे जिनके कि yellow dandruff होगी, अगर पीले रंग का scale पढ़ रहा है, तो आपकी होमियोपैथी में बहुत कारगर दवा है काली सल्फ, काली सल्फरिकम 30 पावर में 2-2 बूंद आप दिन में 3 बार ले लें, तो आपका yellow dandruff चला जाएगा, औ इसी शंखला में एक और तरह का है कि brown dandruff पढ़ रहा है, भूरे हलके भूरे रंग का एक tint मार के वो पढ़ रहा है, तो अगर tint है उसमें brown color का, तो उसकी रवा है काली मियूर, काली मियूर 30 बार ले लें, और यहां पर मैं हम दर्शकों को यह भी बता दे, कि dandruff होता क्या ह जिसे आपने सवाल करा मेरे dandruff है, तो dandruff होता क्या है, आप यह भी जान ले, dandruff जो आपकी skin होती है, उसकी जो outermost layer होती है, epidermal layer होती है, उसका जब scales वो dry हो जाती है, तो scales के form में छूटती है, तो वहा ही dandruff होता है, रिजा जी आपकी call के बहुत बहुत शुक्री है, औ सब एक और caller है, और उनका भी कोई प्रेशने है, hello? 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 Yes, आपकी आवाज नहीं आ रही है, hello? कि हम अपने सभी दर्शकों से रिक्पेस्ट करते हैं कि आप अपने टीवी को वोल्यूम कम रख़ते हैं कि आप कॉल करें या आप मोबाइल लेकर के थोड़ा दूर चले जाए जाए जी यह कॉल बहुत अच्छी तरीके से हम तक नहीं पहुचे डॉटसब यहां पर अपने की बात की तो आज कल चूटे-चूटे बच्चों में भी रूसी की समस्या नजर आरे और सब क्या वो पोशन की कमी की वज़े से हैं सु पोशन नहीं मिल रहा है ऐसा भी कुछ है जी हां बिलकुल है पोशन की वज़े से सबसे बड़ी कमी जो इससे में बच्चे पानी कि कहीं भी प्रदेश में कोई भी देश में लग जाते हैं तो जब आप को नाश्टा कर लिया उसके एक छोटी सी आप लीटर की बॉटल ले गाए बहुत से बच्चे तो आधे लीटर की बॉटल ले जाते हैं वो जानते हैं कि स्कूल जाके शाहिए क्लास के बीच में टॉ कि वज़ा से एक स्थिती पैदा होती है दूसरा पोसन है हमें अपने पोसन का बहुत ध्यान रखना है हमको जो है प्रोटीन डिश कंपाउंड लेने हैं क्योंकि हमारा हेर जो है वाप प्रोटीन है अब जो चीज ही प्रोटीन है यह बहुत ही जानकारी यहां पर है और है झाल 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 जो जो प्राइब, बाहट कर्जा है कर दो दो, पर दो प्राइब, झाल जा रड़ा हुआ।